उदयपुर विप्र फाउंडेशन युवा प्रकोष्ठ पूर्वी देहात के संयुक्त तत्वाधान में तीन दिवसीय टेनिस बॉल टूर्नामेंट का 21 जून से आगाज होगा। प्रेस वार्ता के दौरान विप्र फाउंडेशन के युवा प्रकोष्ठ जिला अध्यक्ष सुनील पालीवाल ने बताया कि 21, 22 व 23 जून को सर्व ब्राह्मण समाज की दृष्टि टूर्नामेंट में भाग लेगी। सुबह सात बजे से लेकर शाम सात बजे तक लगभग छह मैच प्रतिदिन खेले जाएंगे। टूर्नामेंट के सभी मैच ठोकर चौराहा स्थित रेलवे ग्राउंड में खेले जाएंगे। टूर्नामेंट सर्व ब्राह्मण के खिलाड़ियों को आपस में जोड़ने के मकसद से किया जा रहा है। वहीं 21 जून को योग दिवस मनाते हुए टूर्नामेंट का पहला मैच का उद्घाटन किया जाएगा। आयोजित कार्यक्रम में उद्घाटन समारोह में मुख्य अतिथि के तौर पर विप्र फाउंडेशन से धर्म नारायण जोशी, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष राधेश्याम सुखलाल, राष्ट्रीय महामंत्री के के शर्मा, प्रदेश अध्यक्ष नरेंद्र पालीवाल आदि राष्ट्रीय एवं प्रदेश पदाधिकारी अतिथि के रूप में मौजूद रहेंगे। वहीं तीन दिवसीय क्रिकेट टूर्नामेंट के कार्यक्रम की अध्यक्षता भी फाउंडेशन युवा प्रकोष्ठ पूर्वी देहात जिला अध्यक्ष सुनील पालीवाल करेंगे। टूर्नामेंट में भाग लेने वाली 20 टीम के प्रत्येक खिलाड़ियों को मोमेंटो एवं सर्टिफिकेट देकर पुरस्कार दिया जाएगा। उदयपुर से शंकर सरगना की रिपोर्ट।